नमस्कार, आप सभी को सात्वे अंतराष्टिय योग दिवस की बहुत बहुत शुब काम ना है, आज जब पूरा विश्व कोरोना महामारी का मुकाबला कर रहा है, तो योग उमीद के किरन भी बना हुआ है, दो वर्षे दुनिया भर के देशों में और भारत में बले ही बड़ा सारवजनी कारकम आयुजित नहीं हुआ हो, लेकिन योग दिवस के प्रती उत्सा जराब ही कम नहीं हुआ है, कोरोना के बावजुद इस बार की योग दिवस की थिम योगा फर वेलनेस ने करोड़ों लोगों में योग के प्रती उत्सा को और भी बढ़ाया है, मैं आज योग दिवस पर ये कामना करता हूं कि हर देश, हर समाच और हर व्यत्ती स्वस्त हो, सब एक साथ मिलकर एक दूसरे की ताकत बने, साथियों हमारे रूश्यों मुनियों ने योग के लिए समत्वम योग उच्चते ये परिभाशा दे थी, उन्होंने सुख दुख में समान रहने, सईयम को एक तरह से योग का परामिटर बनाया था, आज इस वैश्विक त्रास्थी में योग ने इसे साबित करके दिखाया है, कोरोना के इन डेड़ वर्षों में भारत समेत कितने ही देशों ने बड़े संकट का सामना किया है, साथियों दुनिया के अधिकाव देशों के लिए योग दिवस को उनका सदियों पुराना सांसकृतिक परवन नहीं है, इस मुश्किल समय में इतनी परिशानी में लोग इसे आसाने से भूल सकते थे, इसके उपेक्षा कर सकते थे, लेकिन इसके विपरित लोगों में योग का उत्सा और बड़ा है, योग से प्रेम बड़ा है, पिछले डेड़ सालों में दुनिया के कोने कोने में लाखों नए योग साधक बने हैं, योग क्या जो पहला परियाए, सैयम और अनुसासन को कहा गया है, सब उसे अपने जीवन में उतारने का प्रयास भी कर रहे हैं, साथियों, जब करोना के अद्रिश्य वाइरस से, और इस अद्रिश्य वाइरस ने दुनिया में जब दस्तक दी थी, तब कोई भी देश, साधनों से, सामर्त से, और मानसिक अवस्ता से, इसके लिए तैयार नहीं था, हम सभी ने देखा हैं, कि ऐसे कठीन समय में, योग आत्म बल का एक बड़ा माध्यम बना, योग ने लोगों में ये भरोशा बढ़ाया, कि हम इस बिमारी से लड़ सकते हैं, मैं जब फ्रंट लाइन वारियर से, डॉक्टर से बात करता हूं, तो मुझे बताते हैं, कि कोरोना के खिलाब लड़ाई में उन्होंने योग को भी अपना सुरक्षा कवच बनाया, डॉक्टरों ने योग से खुद को भी मजबूत किया, और अपने मरीजों को जल्दी स्वस्थ करने में इसका उप्योग भी किया, और आज अस्पतालों से ऐसी कितनी इस तस्वीरे आती हैं, जहां डॉक्टर्स, नर्सेस, मरीजों को योग सिखा रहे हैं, तो कहीं मरीज अपना अनुभव साजा कर रहे हैं, प्राणायम, अनुलोम बिलोम, जैसे ब्रितिंग एक्सेसाइज यह, हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टिम को कितनी ताकत मिलती हैं, यह भी दुनिया के विशर सग्य खुद बता रहे हैं, साथियों महान तमिल संथ, श्री थिरुबल्व बर्द जी ने कहा, नोई नाड़ी, नोई मुद्दल नाड़ी, हदू तनिकुन वाय नाड़ी, वाय पच्चे यलग, तरफात, अगर कोई बिमारी है, तो उसे डायोगनाईज करो, उसकी जर तक जाओ, बिमारी की वज़े क्या है, यह पता करो, फिर उसका इलाज सुदिश्चिक करो, योग यही रास्ता दिखाता है, आज मेडिकल साइंस भी, उपचार के साथ साथ, हीलिंग पर भी उतना ही बल देता है, और योग हीलिंग प्रोसेस में उपकारक है, मुझे संतोस है कि आज योग के इस पहलू पर, दुनिया भर्व है के विशेसग्या, अने प्रकार के साइंटिफिक रिसल्ट भी कर रहे हैं, उस पर काम कर रहे हैं, साथ योग कोरोना काल में योग से हमारे शरील को होने वाले फाइदों पर, हमारी इम्मुनिटी पर पढ़ने वाले सकारात्मक प्रभावों पर कई स्टडीज हो रही है, आजकल हम देखते हैं, कई स्कुरों में, ओनलाइन क्लासिज की सुरुवात में, दस-पंदरा मिनिट बच्चों को योग प्रानायम कराया जा रहा है, ये कोरोना से मुकाबले के लिए भी बच्चों की सारीक रूप में तैयारी कर रहा है, साथियों, भारत के रूश्यों ने हमें सिखाया है, व्यायामात लबते स्वास्तम, दिर्ग आयुशं बलं सुखं, आरोग्यम परमं भाग्यम, स्वास्तम सरवार्त साधनम, अर्थात, योग्य व्यायाम से हमें अच्छा स्वास्त मिलता है, सामर्थ मिलता है, और लंबा सुखी जीवन मिलता है, हमारे लिए स्वास्त ही सबसे बड़ा भाग्य है, और अच्छा स्वास्त ही सभी सफलताओं का माध्यम है, भारत के रूशियों ने, भारत ने जब भी स्वास्त की बात की है, तो इसका मतलब केवल सारीजिक स्वास्त नहीं रहा है, इसलिए योग में फीजिकल हेल्थ के साथ साथ मेंटल हेल्थ पर इतना जोड़ दिया गया है, जब हम प्रायम करते हैं, ध्यान करते हैं, दूसरी योगिक क्रियाएं करते हैं, तो हम अपनी अंतर चेतना को अनुभव करते हैं, योग से हमें ये अनुभव होता है कि हमारी विचार शक्ती, हमारा आंतरिक सामर्थ इतना ज्यादा है कि दुनिया की कोई परेशानी, कोई भी नेगेटिविटी हमें तोड नहीं सकती, योग हमें स्ट्रेश से स्ट्रेंद्थ की और और नेगेटिविटी से क्रियेटिविटी का रास्ता दिखाता है, योग हमें अवसात से उमंग और प्रमात से प्रसाद तक ले जाता है, Friends, Yoga tells us that so many problems might be out there but we have infinite solution within ourselves, we are the biggest source of energy in our universe. We do not realize this energy because of the many divisions that exist at times the lives of people exist in silos. the divisions reflect in the overall personality as well. The shift from silos to union is Yoga, a proven way to experience a realization of oneness is Yoga. I am reminded of the verse of the great Gurudev Tagore who said and I quote, the meaning of ourself is not to be found in its separateness from God and others but in the ceaseless realization of yoga of union unquote. The mantra of Vasudev Kutum Kam which India has followed since ages is now finding global acceptance. We all are praying for each other's well being. If there are threats to humanity, Yoga often gives us a way of holistic health. Yoga also gives us a happier way of life. I am sure Yoga will continue playing its preventive as well as positive role in healthcare of masses. This is something that needs your own success. It is something that we do not like, the international phenomenon of human being. The international phenomenon of human being. The international government has a good-alteous speech for many years. Things that need the link to the Everest. We also have a better-based knowledge of our life. महत्वपुन कदम उठाया है अब विश्व को एम योगा कि एम योगा एप की शक्ति मिलने जा रही है कि इस एप में कॉमन योगा प्रोटोकॉल के आधार पर योग प्रशिक्षण के कई वीडियो दुनिया की अलग अलग भाषाओं में उपलब्द होंगे यह आधुनिक टेक्नोलोजी और प्राचिन विज्ञान के फ्यूजन का भी एक बहत्रिन उधारन है मुझे पूरा विश्वास है एम योगा एप योग का विस्तार दुनिया भर में करने और वन वर्ड वन हेल्थ के प्रयासों को सफल बनाने में बड़ी भूमी का निभाएगा साथियों गीता में कहां गया है तम बिद्धा दुख संयोग व्योगम योग संगित्तम अर्थाथ दूखों से व्योग को मुक्ति को ही योग कहते हैं सबको साथ लेकर चलने वाली मानवता कि ये योग यात्रा हमें ऐसे ही अनवरत आगे बढ़ा दी है चाहे कोई भी स्थान हो कोई भी परिस्तिती हो कोई भी आयू हो हर एक के लिए योग के पास कोई न कोई समाधान जरूर है आज विश्व में योग के प्रती जिग्यासा रखने वालों के संग्या बहुत बढ़ रही है देश विदेश में योग प्रतिष्ठानों की संग्या में भी बृद्धी हो रही है ऐसे में योग का जो मुल्भुत तत्व ग्यान है मुल्भुत सिध्धान है उसको कायम रखते हुए योग जन जन तक पहुँचे अभिरत पहुँचे निरंतर पहुँचे यह कार्य आवशक है और यह कार्य योग से जुड़े लोगों को योग के आचारियों को योग के प्रचारकों को साथ मिलकल करना चाहिए हमें खुद भी योग का संकल्प लेना है और अपनों को भी इस संकल्प से जोड़ना है योग से सही योग तक का यह मंत्र हमें एक नए भविश्य का मार्ण दिखाएगा मानवता को ससक्त करेगा इनी शुब कामनाओं के साथ आज आंतराष्टिय योग दिवस पर पूरी मानवजात को आप सभी को बहुत बहुत शुब कामनाओं बहुत बहुत धन्यवाद